औबजेक्ट को बनाना उसकी वैल्यूस को एकसेस करना ही हम जानते हैं यह हमने एरे के साथ औबजेक्ट उसी बत पर दिया था बुक में यह अभी आया है तो ज़रा देख लेते हैं कि अब क्या बता रहा है इस बुक में अब अलग अलग बनाने की जुरूत नहीं है ऐसे अगर आपका यह चार्ट है इस डेटा को आपने वैरीबल में सेफ कर रहा है तो आप कैसे करें कि आप आप अबजेक्ट में कर लाएंगा ऐसे करके बता रहा है कैसे सेफ कर लो यह सेंटेक्स सब लोगों से फेमिलियर है यह लाल लल लकीरों को हटागें यह तो इसने अंडर लाइन किया है इसी बताने के लिए कि कहां पर क्या हो रहा है पता है सब लोगों कोई है वैदर एप में इसके साथ आप डील भी करते रहे हैं अच्छा आ जब आगें ऑफर्ज़त की प्रॉपैर्टीज को कैसे करते हैं DANIEL अच्छा तो अब यहां पर थोड़ा सा इसको आपना एक दो चीज़ें और देख लेते हैं जो इनों यहां पर अच्छा एक मैनों अब्जेक्ट बरा लेता हूं तांके वो तोड़ा सार रुकॉल हो जाए मैंने का इस्टुदेंट इक्वल्स्टू और करली ब्रेंगे दोबने के दोबने क्लोस्टू नेम इक्वल्स्टू मलीक ठीक है शब्जेक्ट इक्वल्स्टू इक्वल्स्टू CS और बैच एट और मार्क्स एक्वाइज़ कुछ भी हो सकता है तो यह एक अब्जेक्ट होता है इसकी किसी भी प्रॉपर्टी को अगर एक्सेस करना है आपने तो आप कैसे करते हैं मिसाल के दर पे मलीक आपको अक्सेस करना है तो आप क्या करते हैं student.name करके करते हैं ठीक है इसको आप कंसोल पे प्रेंट करवा लें कंसोल पे प्रेंट करवा लेते हैं सभी हे प्रेंट हों खेंट है अर अंतके कर हैं प्रेंट करते है, आप में लिए केरी हों भी बता दता हूं एसे भी एक्सेस कर सकते हैं एksस को चोके कर सकते हैं एक बंदा ने पीछे के बेट बन कर दो आप से क्राङ्ट चाल्ट अन्दर महता है यहार सही तो है, थोड़ा, असीन आ रहा है, चलो खोल देता है, यह उमीद पर बंद किया था कि एस ही चल रहा है, लेकिन नहीं चल रहा है, वो तोड़ा इतना अच्छा है, अच्छा, फैर यह शोर बहुत करता है, अच्छा, तो यह समझ आ गया सब लोगों को, कि ऐसे भी ऑबजेक्ट की प्रॉपर्टी एक्सेस हो जाती है, मैं यहाँ पर जाके उसको जरा चेक कर लेता हूँ, ठीक है, इसमें भी वही प्रेंट हुआ, इसमें भी वही प्रेंट हुआ, तो दोनों तरीके से ऑबजेक्ट क अच्छा, ऐसे करेंगे एक्सेस हम कब करता है, ऐसे अभी तक तो जरुद नहीं पड़ी है, जरुद तो नहीं पड़ी, डाइनमिकली एक्सेस करने के लिए होता है, ठीक है, लूप चलाने के दौरान बीच में आप जो ऐसी प्रॉपर्टी जो एक्सेस्ट ही नहीं करती अभी खिलाल लेकिन इसको यही तक रखते हैं, अच्छा, बाई मिसाल के दौर पर, अभी बता बेता हूँ, यह लोग, इस्टूडेंस के अंदर, इसका कंट्री नहीं है, कंट्री के नाम से कोई चीज नहीं है, अब मेरे पस पर डेटाबेस से दो चीज़े आई है, ठीक ह आई है, यह देटाबेस से लाके मैंने वैरीबल में सेफ कर वालिये हूँ, सही है, कंट्री इक्वल्स तूपीक है, यह देटाबेस से, दोनों चीज़े देटाबेस से आई हो, ठीक है, असल मैं देटाबेस से, CEO, UNTRY, यह मेरे पास आई है, एक डेटाबेस से यह वैली ओई है, एक यह आई है, अब मुझे इसको सेफ कैसे करवाना है इसके अंदर, अभी मौझूद नहीं है, वो प्रोग्रामिंग के दौरान मुझे इटाबेस से मिला है, और मिलता ही जा रहा है, मुझे इसको अबजेक्मे करवाना है, अब मुझे इसको ऐसे सेब करवाना है कि कंट्री जो लिखः वै न, उसको मैं ऐसे की की जगह पे लगा दू, और पाकिस्तान को मैं का लगा दू, इस जगह पे लगा दू, अब ये काम मैं प्रोग्रामेटिकली कैसे डरूँगा, एक तो तरीक ही होगा न, इ क्या, country, c-o-u-n-t-r-y, country equal to Pakistan, मतलब, ये तो मैं जब लिखूंगा ना जब मुझे पता है, ये country भी dynamic है, ये country के है, database से आती है, dynamic है, और ये Pakistan भी dynamic है, तो पाकिस्तान की जगा value मैंने ये तो लिख दिया, ये value मैंने यहां पे लिख दिया, लेकिन इस country की जगा मैं ये key कैसे लिखूंगा, country.key, ये बोले का भाई, student ये अंदर key के नाम से कोई चीज एकस्ट नहीं करती, तो ये कैसे लिखूंगा मैं, ये ऐसे लिखूंगा, ये dot हट जाएगा, तो dot की ज़रूद नहीं है, student, और sorry, key को मैं फिर variable के दौर पर लिखूंगा, key और value, इस तरह अगर भी कोई, key भी वहीं से आ रही है, value भी वहीं से आ रही है, सब वहीं से आ रहा है, और लागि मुझे उसको यहाँ पर अपने पस display करवाना है, screen पर ये कोई process करना है उसके साथ, उस process को करने विलिए मुझे जो object में उसको डलना है, map करना है object में, तो मैं इस तरह से कर सकता हूं object के अंदर object होगा ना तो ऐसे करेंगे, मैंने का मिसाल के दूर पर student के अंदर जो हो, क्या है, demo है, demograph, student के अंदर demograph, उसके अंदर जो key आई है वो, ये भी database से आ सकता है demograph ये dot ही है, ये dot लगाने का dot notation है, और ये भी notation है, दोनो notation सही है, गलत नी है ये इस सब हटा दू और क्या करूँ? ये सब सीदर अगर आप इठा रेके हैं, तो इस नो पूगर्ट के key और उसकी value पढ़ी की हाँ, ये आ चुकी है न, इस के अंदर अभी करके देखते हैं, चला के देखते हैं, सोड़ कूँ, मैंने लिखा न है demograph, और demograph के अंदर या लिखा मैंने ये पूरा लिख दिया न, इसके अंदर, सही है, जैसे dot dot लगाते थे न, notation में, के dot demograph dot country, तो इसमें अब ऐसे square रेके करके लगाएंगे, तो ये बात जब मैं लिखूंगा, तो कुछ इस तरहा से जाके save होगा, इसमें, ये पहले से save नहीं है, ये मैं just comment में लिखके बता र इसके अंदर, तो फिर कैसे होगा, फिर ये, ऐसे save होगा, सही है, ये चीजें, ये मैंने comment में लिखिवी है, ये इस object का part नहीं है, comment वाली चीज को रीट नहीं करता न, program, लेकिन जब मैं नीचे इसको print करवाऊंगा, यहाँ पर, console dot log के उपर, तो आप देखेंगे कि हो जाए रही है, इस student को मैंने print करवाया जब यहाँ पर, तो आप देखेंगे, कि इसके अंदर, ये key और ये value कैसे आरी होगी, country और उसके सामने पाकिस्तान आ रहा होगा, चला के देख लेते हैं यहाँ, जब मैंने इसको खोला, तो इसमें subject CS और ये country पाकिस्तान आ रहा ह ये काम करना पॉसिबल नहीं था, dot notation से ये काम नहीं हो सकता, dot notation लेकिन असान है, read करते हो जातर वही इस्तामाल करते हो, ठीक है जी, तो इसको मैं वापिस से comment कर देता हूँ, अब हम SL में पढ़ने है, method सोड़े से, object तो हमने पढ़ दिया है, method हमने नहीं पढ़े, object के, method के, let's return the chart to the different hosting plan, ये इसने जो है, एक object बनाया है, अब इस object ये अंदर क्या किया है, name basic, ये internet का package है, ये plan, price उसका है $4, 3.99, space इसमें है 100 GB, 100 GB की आपको जाना, वो मिलेगा, bandwidth, ठीक है, और कुछ और भी है, pages है, payment, जो, कुछ चीजें इसने डादी भी है, ठीक है, वो यहाँ पर chart बना के इसने दिखा भी दिया, कि क्या की आपको मिलेगा, hosting plan, अच्छा, अब ये क्या कह रहा है, कह रहे है, we begin by creating three objects with properties, this is the object and its properties that represent the basic plan, कह रहे है कि हमने ने ऐसे तीन object बना चुक है, पिछले chapter में बनवाये थे इसने, ऐसे तीन object बना चुक है, plan 1, plan 2, plan 3, हमारे case में क्या है, student है न, ये student को मैं copy करके नीचे ले आता हूँ, ऐसे तीन student बना लेते हैं, ऐसे तीन student बना लिए है, student 1, student 3, error क्यों दे रहा है बाई दोगे, उसाइए comment चे हटा हूँ आँ आँ रहा है, मेरे बाद एक student error ही है, ऐसे तीन student बना लूँगा, तीनों के नाम अलग होंगे, तीनों का सबकु चला हूँगा, तो हम भी इसके एक बना में, the function cycles through all the discount month, line number five में क्या बता रहा है, कि discount के month भी इसमें mention हुए है, checking if to see them to happen to the third month in line six, यहां पर नीचे इनोंने क्या लिखा है, एक function लिखा है, जो क्या करता है, यह calculate करता है annual पैसे पूरे, इस package पे पूरे साल के कितने पनेंगे, तो बहुत आसान है, plan one dot price करके वो price निकाला monthly, उसको क्या कर दिया, multiply कर दिया, बारा से तो पूरे साल का निकलाया, ठीक है, अचा लेकिन इनोंने थोड़ा सा different हिकाम किया, इनोंने इकाला है date, क्या भी date किया है, और get month करा इसना, और month get करके इसने क्या किया, कि discount month भी एक रखा वैसन है, उसको भी include किया इसके अंदर, और आखिर में एक price return कर दिया, अब आगे क्या कह रही है, यह सब कुछ इसने कर दिया, और ऐसे करके इस function को यह call करता है, कि calculate annual, function चलता है वो उसमें से चीजा निकालता है, अब इसमें problem किया है, इसमें problem किया हूँ, अंदर complex सी logic लागाई है वो matter नहीं करती है, अभी असल बात वो आगे बता रहा है, now let's make a function more flexible, कह रहे है के calculate annual को क्या देदो, percent of discount, कितने percent discount देना है वो भी इसको देदो साथ में, तो अब इसने बोला है के point 85 percent का discount देदो, वो भी साथ में देदी है, तो अभी यह क्या करेगा, calculate करने के बात नहीं इतने percent का discount देदो, हमने कर लिए, clear हो गया, अच्छा, you have learned that, you can attach a variable to be an object, and the variable becomes object property, here is more news, you can attach a function to an object, कह रहे हैं कि यह function अलग से तो बनाना सीख चुके हैं आप लोग, विछले chapters में भी कर चुके हैं, अभी दुबारे असने बता दिये हैं, कह रहे हैं कि भाई, इसके अंदर ना क्या हो सकता है, इसके अंदर एक function भी हो सकता है, ठीक है, मिसाल के दौर पर, calculate fees, student ही क्या होती है, calculate fees, calculate fees equals to a function, that could be possible, ऐसे लगाया, यह function सब लोगों ने पढ़ा है, क्या क्यालाता है यह function, arrow function क्यालाता है, ES6 में जो नया तरीका इंट्रोडियूस करवाया गया, function को लिखने का वो यह, अच्छा मैं बाई देवें, यहां पर फर्क नहीं पढ़ता है, अगर मैं function कीवर्ड वाला भी लिखूंगा ना, function, ऐसे भी लिखनों तो that's perfectly fine, क्योंके हम नया वाला पढ़ रहा है न, javascript, तो हम यह लिखेंगे, यह जो नया वाला function है, है लिखने का तरीका, इसमें पुराने जो मसले मसायलते है, hoisting was a bigger problem, hoisting जो है, उसके फाइदे भी है, लेकिन वो actually at the end of the day, वो problem है, क्योंके वो पहले ही register हो जाता है, वो नहीं भी चलना हो तो भी, उसको वो register करके बैठा हो होता है, तो कुछ मसले होते हैं उसकी वज़ा से, और दूसरा ये, कि function का जो default behavior है वो, उसमें hoisting होती नहीं है, सब languages में, तो इसलिए यहां से भी खतम करवा दी, तो यह वाला जो है ना, यह standard है, यह हर programming language में function का जो behavior है, वो ही इसमें भी है, जो नया वाला है, बागी पुराने वाले में कुछ extra चीज़ है थी, जो nonsense है थोड़ी सी, तो यह मैंने function अटेच कर दी है इसके साथ, तो इसने बोला है कि भाई, पहले एक property key लिखते थे, और उसकी एक value लिखते थे आप, key value का pair होता था, यह discuss की थी हमने बाद, कोई मुझे बता सकता है कि function जो है, first class जो है, what does it mean by first class, क्या मतलब है किसी चीज़ के first class citizen होने का, नहीं वो तो hoisting है, और वो कौन-कौन सी है, तीन बाते हैं अगर किसी चीज़ में हो तो हम उसको कहते है कि यह first class है, variable जो हो java strip में वो भी first class है, function भी first class है, function भी first class है, function by the way, हर programming language में function first class नहीं होता है, कुछ ऐसी जिसमें function क्या होता है, first class नहीं होता है, जैसे c language है, c language के अंदर, function is not a first class citizen, java script में है, तो मैं तीन बाते मेंने असी बताई नहीं, अगर वो हो, तो क्या होता है, वो चीज पर first class होता है, तो function में कौन सी तीन बाते हैं, जो java strip में हैं, जिसकी वज़ा से हम कहते हैं, कि java strip के function first class नहीं है, याद है किसी वो गूल नहीं है, वो तो मैं बताऊंगा, पहले नहीं से पूछ लूँ, अच्छा, number 1, किसी भी function में as a parameter उसको pass किया जा सके, number 1 property है, मतलब एक function को, मैं किसी दूसरे function में as a parameter pass कर सकता हूँ, एक variable को, मैं किसी function में as a parameter pass कर सकता हूँ, पहली चीज़ यह, किसी function से as a value, उसको return करवाय जा सके, variable है न, variable first class है, तो function से as a value return करवाय जा सकता है, उसको, और किसी variable में store किया जा सके, यह 3 बात है, अगर यह 3 बात है किसी कोई भी चीज़ है न, उसमें यह 3 बात है, कि वह variable में store हो सके, function में pass हो सके, और function से return हो सके, तो उसको कहते है first class है, variable first class है, boolean, number, array, object, यह सारे first class है, function भी first class है, और क्या है, number 1 किसी variable में store हो सके, number 2 किसी function में pass हो सके, number 3 किसी function से return हो सके, number 3 किसी function से return हो सके, यह अब Google भी लिखेंगे, आ जाएगा कोई यह, मतला भी इतनी वह नहीं है था, ठीक है, first class citizen लिखोंगा न, देखो आ जाएगे, मैने का first class citizen in javascript, नीचे का यह न, what is first class citizen in javascript, जाएगे को इसने क्या लिखाव है, इसने लिखाव है, कि अनी प्रोग्राइमिंग लैंग्वेजेज, देखो इसने क्या लिखाव है, किसी to treat functions as a value, to pass them as an argument, किसी function में pass किया जा सके, return function from another function, then programming language has first class functions, इसने तीसरी बात का जिकर नहीं किया, दो बातों का जिकर किया, कह रहा है यह दो ही हों, तो मतलब जाहर है value जब ही pass होगी, जब variable पर save हो बाएगी, तो यह first class citizen क्या लाता है, ठीक है, यह कहाँ पर लिखावाई है, geeks of, पता नहीं क्या geeks है, अ हमें दिस्क्षा किया है, हाईनों ने यह discuss किया हुए, जी दोस्कों, रर्टर से इंसने पर अटे वो फशल को बनाते वे जो आप लिख रहे होता है ना, यस है कि फंक्षन बनाया है ना, मैंने यह इसर दिक्षन पर गिसक्त है, num1, num2 यह इसके arguments है यह parameters है यह इसके parameters है मुझे ऐसा लगता है I'm not sure यह थोड़ा tricky question है मतलब इसका real life से इतना तालुप नहीं है थोड़ा tricky question है लेकिन यह parameters है parameter का मतलब है यह मिलेगा तो इससे ही decide करेगा क्या आगे क्या करना है हर चीज को decide करने का एक parameter होता है तो यह इसका parameter लेकिन जब इस function को call जिया जाएगा तो अभी यह argument आया एक सामने से तो that would be called argument तो parameter और argument में slight सा फर्क है डिफरेंस है जो console.log क्या है console.log is a function we call it जो parenthesis open और close जब करता है किसी भी चीज के आगे parenthesis open close जो होता है goal bracket that is called call signature जैसे बेगो बगा रहा है console.log जब किया न मैंने और यह bracket open और close किया यह जो चीज है न यह वाली चीज इसको हम क्या कहता है call signature और यह call signature सिर्फ और सिर्फ फंक्शन के साथ लगा सकते है सही है जैसे यह console.log क्या है एक function है इसको मैंने call करना है यह मैं call करना हूँ इस function को call signature लगा ले यह मैं किसी number के variable के साथ कर सकता हूँ भाई मैंने एक number के variable बनाया है my num इसको मैं call कर सकता हूँ ठीक है let my num equals to 5 अब नीचे जाएके मैं my num को call कर दूँ ऐसे क्या यह काम मैं कर सकता हूँ नहीं कर सकता है error देगा हूँ कहेगा my num is not a function यह मैं number variable के साथ यह call signature नहीं लगा सकता हूँ यह call signature मैं सिर्फ और सिर्फ एक function के साथ ही लगा सकता हूँ तो console.log क्या है एक function है इसको मैं call कर रहा हूँ और function को call करते वखत अंदर मैं इसके जो भी चीज दूँगा call करते वख that would be called argument के अभी यह चीज आई है सामने अभी यह argument आया है ठीक है और जो इसकी definition है वहाँ पे यह parameters है कि यह चीजें आईंगी तो इससे decide होगा अगे क्या गरना है well यह still a tricky question real life से इसका इतना कालोग नहीं है मगर terminology की बात है terminology की बात है कि अगर आप पड़ रहे हैं किसी जगा पर कोई article पड़ रहे है अगर वो बार बार parameter parameter बोलता है तो आपको पता होना चाहिए कि यह parameter कौन सा वाल है और argument कौन सा वाल है ठीक है terminology की बात है ना जैसे मैंने जिकर किया दे कि दो इंजीनियर जब आपस में बात करते हैं तो वो किस में बात करते हैं एक language होती है इंजीनियर्स की भाई का mechanic जब दूसरे mechanic से बात करता है तो इसकी एक जुबान होती है उसकी mechanicों की एक अपनी जुबान होती है बिलक शार्ट होगी है तो अब शाइड तो एक साल में वह कोगा नहीं होता है। वहसल में वीग हो जाता है, टेंड़क्टिविटी भी हो जाती है, शाइड तो नहीं होता है। लेकिन उनकी टर्मेनोलजी है कि फिला शाइड हो गया, मतलब खराब हो गया। तो इसी तरह software developer जब दो आपस में बात करता है, तो एक terminology होती है। तो उसके हिसाब से देखा जाए तो आपको यह पता होना चाहिए। Otherwise आपको सामने वाले की बास समझ में नहीं आएगी कि यह बोल क्या रहा है। तो हमने यह तो पड़ी इसी बात कर ली। तो हमने क्या देखा कि यह जो function है, इसको मैं क्या कर सकता हूँ। किसी variable में store करवा सकता हूँ। array की किसी index में भी store करवा सकता हूँ। array में चार index है, पहले पे एक number है, दूसरे पे एक function है, तीसरे पे string है, that is possible. object के अंदर ऐसा value store करवा सकता हूँ। समाझा गई बात की बदी। अच्छा, calculate fees में जब लेखता हूँ। मैं बलता हूँ, console.log ठीक है, console.log अच्छा, इसमें यह रटा दता हूँ, इसके, parameter की ज़रूत नहीं है, मुझे यहाँ भी फिलागे। मैंने कहा, console.log im fee calculator सही है, यह function जब चले तो यह बता दे कि हायर मैं चल रहा हूँ और मैं हूँ, fees calculate करने वाला function इसको इन दवा चला की भी देख लेते हैं, कि यहर वाकि ऐसा value store हो भी गया है, कि हमें लग रहा है, सिर्फ के हो गया है हमने तो कर दिया store, हमें हमें बता चल अच्छा है, फर्स्ट क्लास रिडिजन था हमने store कर दिया, अब वाकि यह हुआ भी यह store चलता भी है, कैसी ही तो इसको मैं चलाने के लिए करूँगा, मैं बोलूँगा student dot fee calculator, calculate fees और call signature सही है, इसमें कोई confusion तो नहीं है, यह function यह store हुआ है, मैंने का student dot calculate fees, तो student dot calculate fees लिखने से मुझे क्या मिल गया, मुझे function मिल गया, function पूरा return हो जाएगा यह आपर, यह function पूरा return हो जाएगा, क्योंकि calculate fees की value जो है, वो मुझे यहां मिलेगी न, ऐसे लिखने से, भाई, मिसाल अगर मैं student dot marks लिखता हूं, तो यह मुझे क्या return करेगा इतना statement, 70 return करेगा, 70 return करने का मतलग यह है, जब यह code चलेगा, तो यह खुद गायब हो जाएगा, और 70 यहां पर आजाएगा, यही मतलग है, तो इसी तरह अगर मैं लिखता हूं, student dot calculate fees, तो इसका मतलब है, यह पूर function आजाएगा, इसकी जगा पे, और उस function पे मैंने call signature लगा दिया, मतलब वो function चल भी जाएगा, तो चलते हैं, इसको चला के देखते हैं, के वाकि यह चल भी रहाएगा, नहीं चल रहाएगा, कट कि हमेने इसको refresh किया, यह function चल गया, और यहां पर लिखा बागया है, हम fee calculator, return, लिखा बागया है, सही है, यहां तक तो समझ में आगया, फंक्शन पहले हम variable में बना दे थे, अब इसके अंदर बना देंगे, यह function को return किया, यह return किया, यह return किया, इतना लिखा है, तो return हुआ नहीं यह पर, यह पूरा function यहां पर आजाएगा, इसको cut किया मैंने यह से, जब यह code run होगा, इतना लिखा गर मैंने, तो यह पूरा खुद गायब हो जाएगा, इसकी जगा पे वो पूरा function आजाएगा, और उसके आगे क्या लग जाएगा, call signature, और function वो चल पड़ेगा, भाई अगर function के आगे मैं direct ऐसे call signature लगा तो चल जाता है ना function, यह नहीं चलत चल जाता है, चला के देख लेता है, उसके लिए लेकिन मुझे एक काम करना होगा, इसको ब्रैकेट में pack करना होगा, इसको ब्रैकेट में pack करना होगा, इसके call signature लगाना होगा, यह देख रहो, यह ब्रैकेट में pack इसके लिए करना पड़ता है, यह थोड़ा यह confused हो जाता ह तो यह function क्या होता है यह क्या हुआ है इसको intermediate value 49.13 49 पर मैंने क्या लिख दिया से HTML के 49 पर यह हुआ है HTML का 49 यह है अच्छा फिलाला भी मैं यह वला टागे ना function keyword वला चला लेता हूं फुटी तरीगी लिए FUNCTI1 ठीक है मैंने keyword function keyword वला function लिख लिए पुराना वला लोड़ा ठीक है अभी इसको चला लेता है मैं भी वो arrow function में को issue हो रहा है इससे यह ब्रैकेट वर्टी ब्सक्रे स्क्राइब पुर्दी existri? यह ब्रैकेट मैं चला लिए यहापे मैंय है इस फेसरह चला लिए इस है वहाज j सक्क्तितियो नहीं यार अभी भी मसला करता है, क्यों भाई, अनॉनिमस, इंडेक्स दूल 4913, 4913, क्या नहीं लगा ला, लिष्ण व Señ लेफ्ट, विट में लगान थे नहीं लगा मैं बाकि सारा कोड उड़ा दता हूसना उपर निचा दूच भी नई शसके बाकि सारा कोड दिया सिर्व धायत कर दिया इसको अटागे arrow function अगर मैं बना दूँकू arrow function बना दिया बापिस अभी भी चल गया इसी हो है semi column भी अटा दा दा तू फिर चल रहा है तो उस वक्त क्यो नहीं चल रहा था क्या तो उस वक्त ऐसा इस object की वज़ा से कोई मसला हो रहा था इसको यह उपर से कोई object object खुला रही है या object से पहले कर देता हो इसको object से पहले कर दिया मैंने इसको अभी भी सही चल रहा है और object के बाद करूँगा तो मसला करेगा object के बाद लिख रहा है इंटरमेडियेट वैलियू अच्छा यह अटा दोता हूँ फोड़े जरी के लिए अगर इससको कोई प्रॉबलम हो रही है तो नहीं इस object के बाद यह चली नहीं रहा है अच्छा object के बाद अगर मैं सेमी कॉलन लगा दूँग अच्छा अब सही चल रहा है object कहां पर खतम हो रहा है यह javascript शायद समझ नहीं पा रहा है यह bracket की वज़ा से javascript को लग रहा है कि object अभी भी चल रहा है तो यह सेमी कॉलन कुछ जगाओं पर ऐसे required मुझे जरुद पढ़ रही है इसकी well तो हमने क्या देखा वापस उसी पर आ जाते हैं कि भाईजान मैंने बोला student dot calculate fees और जब मैं इतना लिखूंगा ना तो मुझे पूरा यह function मिल जाएगा इतना सारा और उस function में मैंने call signature लगा दिया तो वह call हो गया सभी है, it's that simple सभी है चल गया भाई, IMP calculator अच्छा तो भाई अब यह तो हमने करके देख लिया कि function पहले खुले में बनाते थे अब function organize होंगे object के अंदर होंगे, लेकिन सवाल यह है कि क्या function के organize होने के कि लावा भी इसका कोई फायदा है यह सिर्फ function बाहर बनते थे अब अंदर कर देंगे तो बस हो गया तो यह हम देखते हैं, find out करते हैं अच्छा अच्छा, अब यह कह रहा है न, कि function तो पहले तो बना दिया था, वो तो सही है लेकिन अब हम क्या करेंगे अब मैं इस function को दोबारा लिखूंगा और refine way में लिखूंगा refine way का मतलब क्या हुआ going to add, अच्छा, यहां पे न, मैं भी क्या करता हूँ इसकी fees को ही define करता हूँ मैंने का monthly fees monthly fees इसकी क्या है, मिसाल के दौरपे 15.00 ठीक है, और course duration जो है, वो क्या है 4 months है course duration in months ठीक है मिसाल के दौरपे मेरे पस एक website है मेरे पस एक database है उसमें अलग-अलग courses होता है ठीक है, 4-5-6 अलग-अलग courses हो उसमें सबकी fees अलग-अलग है किसी की मैं fees बात में change भी कर सकता हूँ मुझे कोई ऐसा function चाहिए जो उस course का क्या पताते मुझे complete fees मुझे calculate करके बताए complete fees का simple सा हल है कि भाई मैं क्या करूँगा मैं यह आप आगे बोलूँगा student dot monthly fees और multiply by क्या student dot course duration in month अगर यह दोनों को मैं multiply कर दू और return करवा दू तो मुझे मिल जाएगा अगर जो भी मुझे चाहिए लेकिन अब मेरे पास benefit क्या है इन्होंने जैसा के बताया इन्होंने बोला कि भाई अब आप क्या करेंगे यहाँ पे this dot लिखेंगे ना तो उससे क्या मिलेगा आपको इस student automatic मिलेगा तो student code आगे मैं this भी लिख सकता हूँ यहाँ पे अब पहले तो student करके चलाते हैं यह code इस वक्त सही है बिल्कुल इस code में कोई मसला तो नहीं है मैंने का monthly fees है और duration है उसको क्या कर दो? कि पंदरा सुरुबे fees थी? चार महीने तो चार से multiply कर दो तो क्या अब answer आगिया? 6000 6000 answer आगिया ना तो अब इसको अगर मैं जाओ इसको मैं call करूंगा इस function को तो यहाँ पे क्या return हो जाएगा? let result equal to और मैंने यह call करके calculate fees लगवा लिया इसके और इसको मैं बात मैं console भी करवा लेता हूँ result तो इस result के अंदर 6000 print हो जाना चाहिए 6000 print होगी कि लेकि यह student लिखने की मुझे जरूत नहीं है जिस object के अंदर यह save है function मैं this जब लिखूंगा तो उस object की properties को access में कर सकता हूँ तो मैं इसको this लिखूंगा तो भी same result आएगा एगी बात कि बार बर मुझे उसका नाम न लिखना पड़े नाम कुछ भी हो सकता है object का नाम चेंज कर दिया तो this में मुझे मुझे वो मिलता रहेगा नाम चेंज करूँगा तो नाम चेंज ना करना पड़ेगा जी अब इसके अब पिर दिस नहीं लगा सकता हूँ अच्छा दिस बाइदवे फिर भी लगेगा लेगिन वो दिस का मतलब फिर कुछ और होता है उस दिस में पिर वो पूरा object नहीं मिल रहोंगा पिर वह फंक्षन मिल रहो होगा बड़ा ये क्या होगा नहीं तो नीचे तो दो चुटन लिखेंगे न दिस क्यों लिखेंगे एक मिनद यार ये मनें मिस्टेक किये गया मिस्टेक तो मैंने बोही नी की, well this dot monthly fees में देख लेते हैं क्या मिल रहा है मुझे, maybe string, okay got it, ये string है ना हमारा, जो पंदरास हो ये तो number में चाहिए ना मुझे, इसलिए वो N.A.N. दे रहा है, सही तो दे रहा है, four भी number में चाहिए मुझे, yeah तो सही तो दे रहा है N.A.N. हो य यार, अभी भी N.A.N. दे रहे हैं क्या चक्कर है ये, console.log this dot monthly fees, इसको तरह में console करा लेता हूँ, undefine मिल रहे हैं, ये क्या पकवास यार? अच्छा, function, keyword, function वाला लिख लेते हैं, क्योंके book में उन्होंने function, keyword वाला लिख है, f-u-n-c-t-i-u-n, सही अभी function, keyword वाला लिख है, arrow function को थोड़े जरीके लिए रोग देते हैं, मुझे लग रहे है, arrow function में कुछ extra लिखना पढ़ेगा इसके साथ, अच्छा, आप सही चल है, keyword वाले function से सही चल रहा है, arrow function जो हो थोड़ा सा, उसमें different उसका behavior है, ठीक है, तो हम Google कर लेंगे, अलग से, as a method, arrow function को use करना तो कैसे करेंगे, छोटी सी कोई चीज होगी, वो पता चल जाएगी है, क्योंके ES6 में, arrow function ही इस्तमाल कर रहे होते हैं, अच्छा, book में देख ल ये बाला function लगाएंगे, तो वो this, host होगे, global में इसे दिस लाता है, वो अंदर वाले, nested क्या मतलब, अगर ये चॉपी जैसे है, अगर ये function ये भी host होगा, आपर, कहां पर host होगा, अगर ये function बाहर कैसे निकलेगा, नाम ही निकलेगा, नाम ही निकलेगा, नाम ही इसा है, तो क्या होगा, नाम है, इस case में तो किसी और इसको नहीं कर सकता है, ये possible नहीं है, कुछ और cases में हो सकता है, by the way, ये है मसला इस function वाले के साथ, named function जो है ना, ये जो keyword वाला function, इसमें hoisting होना issue है, लेकि अभी इस case में ऐसा issue नहीं है, अच्छा, as object method, अच्छा, ये किसी ने सवाल पूछा हुए, कि भई, मैं जब ये वाला लगाता हूँ, ना तो चल जाता है, और जब मैं लगाता हूँ, कौन सा, arrow function, तो वो नी चलता, अब किसी ने जवाब दिया हुए, यहापर, यार यह तो कह रहा है, चलेगा, हमारे पास नहीं चलता, यह तो कह रहा है, ऐसे करके चला लो चल जाए, अच्छा, नहीं, यह दिस लेकिन गैट नहीं कर रहा है, यह चौपर.honor गैट कर रहा है, अच्छा, यह एक्सेप्टेट अंसर यह आगया, एक्सेप्टेट अंसर में इसने बुले है कि बई, चौपर, return this.honor, is worth this here, this यहाँ पर undefined, whatever this is here, is worth this here, अच्छा, जो बाहर this होगा, वोई अंदर होगा, इसका अपना this नहीं होता, सही है, got it, arrow function का अपना कोई this नहीं होता, यह तो हम पढ़ते रहे हैं, शुरू सही, अच्छा, तो फिर करेंगे क्या, यह नीचे बता रहे हैं कि करेंगे क्या, यह कह रहे हैं, एक तरीका यह है, कि this, अच्छा, यह function keyword वाला है, एक तो तरीका यह है, कि function keyword वाला use कर लो, arrow function यूज ना करो, अगर arrow function यूज कर रहे हो, तो ऐसे करके कर लो, लेकिन यह भी तो नाम वाला है, अच्छा, तो कुल मिलाके बात यह समझाईगी कि arrow function हम क्या कर सकते हैं, method में use ही नहीं कर सकते हैं, हमें method में यह यूज करना पढ़ेगा, या तो नाम वाला function, और या तो यह वाला function, ठीक है function का keyword अटाएगी, या तो यह, ऐसे होगा है, तो बैतर यह है कि जैसे book में बताया है, आप exactly वैसे ही करूँ है, arrow function यह पर इस्तमाल नहीं हो सकता, मतलब इस्तमाल हो सकता है, लेकिन उसमें दिस्क नहीं मिलता, बर, दिस्क जो बाहर का है, वो ही रहेगा अंदर यह, चलो ब अच्छा यार, तो दिस मेरा ख्याल है, इसमें और तो कुछ नहीं है, अब देख लेते हैं, अगला chapter क्या है हमारा, अच्छा, constructor, constructor का क्या मतलब है, what is constructor, अंग्रेजी में constructor किसी इसको गहते है, जो किसी इसको बनाता है, उसको constructor कहते है, constructor function होता है, अवे किसमें, यार वाप अपसी बना पानी लते गया जाना, एक constructor function होता है, क्या रही है, again, hosting plan है के वाला, अब constructor function में मैं तो में दो जुम्लों बाता देता हूँ, है क्या, एक ऐसा function, जो एक object को from scratch बना के return करता है, एक object को from scratch बना के return करता है, जो object पहले से माजूद ही है, from scratch बना के return करता है, simple है? नहीं नहीं वह तो dom था वो गया वो तो वेदर अपना ही तुमने भी उसमें कैसे किया है इनर-श्टमल लगाया है इनर-श्टमल लहाँ था नुसमें तो वो सारे HTML ने जयाना जावा स्क्रिप्ट से लिखा है उसका, डॉम की तरीए तो वो बन जाएगा तो तुम्हे आटोमाटिक समाझ आजाएगा कैसे हो गए अच्छा गर वैसे आपको अब्जेट बनाना होता है तो आप कैसे बनाते है जैसी बनाते है तो क्या अब्जेक बनाने के लिए मुझे फंक्शन की जुरुत थी क्या इस केस में तो नहीं है अब कौन सा ऐसा केस होगा जब मुझे इसकी जुरुत पड़ेगी कोई ना कोई होगा केस ऐसा अच्छा इमेजन करो एक सिटूइशन इमेजन करो मैं एक HTTP request कर रहा हूँ एक HTTP request कर रहा हूँ HTTP request जो मैं कर रहा हूँ REST API है क्योंके वो जैसे Weather की अपने API गाल गी थी ऐसे मैं क्या पाल कर रहा हूँ फेस्बुक की API गाल कर रहा हूँ फेस्बुक से ना पब्लिक पोस्ट गैट कर रहा हूँ तो rest api को राप चीज भेजनी है और और आपने मौनी कि search की turn क्या है Elon Musk और आपने एक दो चीज़े और भी उठा लिए के date के आज से लेके पिछले तीन महीने की लाओ तो date की range भी आपने लिख ली अब उसका अपने object तयार करना है object तयार करके आपने भेजना है वहाँ पर API पर call करना है कैसे करेंगी मिसाल के दौर पर यह exios.get की API कॉल कर रहे हैं ठीक है यह https colon slash slash और कुछ dot com slash search यह API का आपका link आ गया उसके बाद आप क्या करेंगे get में तो body नहीं होती post कर दता है ठीक है post कोई create कर रहे हैं इसके उसमें भी post use होता है ultimately बात यह है कि इसको आपको comma डल की क्या देना है एक object देना है ठीक है मैंने दे दिया है यहां पर मैंने कहा कि search term equals to document dot query selector input dot value search term में मैंने यह दे दिया है इसको और क्या देना है मुझे इसको date देनी है मैंने कहा भई date दे दो किस में से जाके दो कोई मेरे पस form के अंदर date के नाम से चीज मौझी हुद है उसकी value उठा के दे दो तो यह मैंने इसको क्या बना दिया एक एक object construct किया ना from scratch क्या मुझे इसमें function की जरूद पड़ी हुद हो गया क्रियेट हो गया क्रियेट object create भी हो गया उसको मैंने direct implicitly मैंने create किया अचा इसको अलग से करना होता अगर तो cut कर लिया मैंने यह और मैंने का let obj equals to this यह object create हुआ और मैं यह आपे obj लिख देता यहां तक तो मुझे function की जरूद नहीं पड़ी कौन साइसा case आएगा इसमें मुझे function की जरूद पड़ेगी object को बनाने के लिए function की जरूद पड़ेगी सोचो अच्छा सवाल बोला कि महांसे वापस जरूद आएगा तो वापस जो चीज आएगी वो तो होगी object पहले सही यह just in case अगर वो object नहीं भी है तो मैं जैसे इसको बना रहा हूँ वैसे इसको बना लूँगा मैं return करवाने से बहले मैं बोलूँगा let result equals to और ऐसे करूँगा और मैं बोलूँगा के यार date equals to क्या है response.body.date यह response में से मैंने उठा के यह रखवा दिया यहांगे choose and pick करके एग object बना लिया सभी है और मैंने काए data equals to response.body.data ऐसे मैंने choose and pick करके पूरा object तयार कर लिया तो ना मुझे भेजते में function की जरुद पड़ी ना मुझे वापिस आने के बाद function की जरुद पड़ी तो मुझे function की जरुद पड़ी एक object को तयार कर वेगी लिया सोचो बुक में देखते हैं पहले तो इस बात के बारे में कुछ बात की है इसने क्या कर रहा है इसने ये function मनाया हुए capital P से इसका नाम होना चाहिए function का small से करेंगे तो error देदेगा इसमें कुछ parameters लिये इसने और this dot करके जो भी बात लिखी और उसमें वो चीज रखी और ये function जब चलेगा तो ये पूरा function क्या है रिटर्न करेगा automatic है object रिटर्न करेगा ठीक है small p में नहीं चलता है ये standard है जैसे class जो होता है class का नेम भी आप capital से लिखता है तो उसका जवाब ये है आपको इस function की दुरत कभी भी नहीं बढ़ेगी सही है function की दुरत आपको कभी भी नहीं पढ़ेगी this is just another way to create an object जैसे dot notation से भी access हो जाता है square वाले से भी हो जाता है तो this is just another way कोई ऐसी खास जगह नहीं होगी जहां पर आपको आपको पढ़ेगी ठीक है अच्छा लेकिन कुछ जगाओं पर इसको इसको इस्तमाल करना ना recommended है वो कौन सी जगह वो भी हम समझते हैं लेकिन पहले इसका एक दफा चला के देख लेते हैं कि यह बनता कैसे बना के एक बार हम इसको देख लेते हैं फिर एक use case सिरफ ऐसा है जहां हूहाँ पर रेकिमेंडड़ है कि यह को इसको कमाले अگर नहीं He kare इस तमाल ना पर पूराने देख रीव से करने जो हम है atte पर प्रविवड़े एं आद्दNOfa पस आ जाते हैं और जाता हूँ एस सब को मारने और दिता हो जू benut that इसको भी मैंने रोख दिया अब यहाँ पर मैं लिख देदा हूँ अच्छा कंस्ट्रक्टर फंक्शन कैसे है फंक्शन का कीवर्ड सबसे पहले ठीक है नाम कैपिटल से कोर्स मिसाल के दर्पर मेरी एक वेबसाइट है उस में कोर्स की लिस्ट है साभी तो मैं उसके लिए ये बना रहा हूँ मैं ऐसे ऐस्योम कर रहा हूँ ठीक है सबसे पहले course का नाम सही है और उसका यह title बोल दो उसको title subtitle नीचे जो line आईगी उस course के उसके बाद duration in month और उसके बाद fees monthly fee और एक आखरी जोर रिख दें इंस्ट्रक्टर नेम के इंस्ट्रक्टर कौन होगा इस course का सही है यह सारे parameter मैंने ले लिए यह एक इंस्ट्रक्टर फंक्शन ने इसका काम किया है सिर्फ सिर्फ अब्जेक्ट बनागे आपके हाप में दो जाना कि बस इसका काम खताब होगा क्या लिखोंगा अब मैं मैं लिखोंगा this dot title equals to title ठीक है अब मैं जो जो this this करके बोलता जाओंगा वो एक जो आखिर में जो object तयार होगा नो इसमें यह यह properties होगी मैं कुछ को बीच में से गायब भी कर सकता हूँ मिसाल को ने कहा duration in month ना अगर empty है तो उसको नहीं रखोगा ठीक है मैं यह भी कर सकता हूँ मैं if लगा सकता हूँ well अभी मैं if नहीं लगा रहा अभी मैं सारी जिनों को एक साथ ही लिख जेता हूँ as it is तो यह मैंने पयार कर लिया constructor function अब यह constructor function जब यह चलेगा एक तो इसका नाम capital C से होना चाहिए सभी स्माल सी से हो सकता है अब मैंने कहा कि let course course 1 equals to new लगाना पड़ेगा आपको इसके नाम के साथ this is just another way आप इसको यूज नहीं करें पुराना बला कर लें that's perfectly fine अब यह convenience आपको कहां पर देगा वो थोड़ी दिर में आपको खुदी समझ में आजाए कि कहां पर इसको use करने से आपको convenience मिलेगा फायदा मिलेगा सबसे पहले मुझे क्या देना है title मैंने कहा AI chatbot ठीक है AI chatbot development अच्छा मैं इसको line को break भी कर सकता हूँ जब ज्यादा parameter हो ला line को break कर सकता हूँ अच्छा अगला parameter क्या है subtitle ठीक है let's talk गया जी जा सी रहे अच्छा ये दूसरे auditorium से गया अ अ हो एक मेंद़ एक माश्य कुना अपसर आय स्क्रीन तो ना महिंगा अग इसमें ये इंटरनेट की ये वज़ा से ही बन हुआ सभु ये इंटरनेट नी बन हुआ ये ये इंटरनेट नी बन हुआ ये ये वाई-फाी का पिशूने एस तरह की जिसे हो जाना पिट थाकानों जो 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 इस तरह दिसकनेक्ट हो गया कोई शेर साड़ है इसके साथ यह स्वीच में किसीने री स्टार्ट वागर है किया है वाइफाई गाएगा जिसकी वज़ा से यह बंगा शुड़ हो जो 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 अच्छा तो मैं क्या गर रहता है यह इसको पैरामेटर दे रहाँ लेट्स टॉक टुएर कंप्यूटर लाई का यूमन अच्छा तीसरा मुझे क्या देना है पैरामेटर इसको डिरेशन 4 ठोड ठीक है और चौह पिश पन्दरा सो कॉमा इंस्ट्रक्टर नेम यह मुझे देना है श्रीम ठाट यह मुझे सारे पैरामेटर पास कर दी है यह इसको गेर अब यह का करेगा यह औ्च्छेक्ट मुझे बना के स्कोर्स 1 का उन्दर देएगा एक object बनाके मugझे इस course 1 के अंदर मुझे दे देगा अब course 1 को नहीं दाण दर按 haga console करवा लेता हूं course 1 को console करवा कर देख लेता हूं कि जो मैं सोच रहा हूं कि यह constructor function मुझे object बनाके दे चुका है तो आया कि वाखी बना के दे भी चुका है या ऐसे ही ठीक है? तो यह देखो मेरे पास यह object बना के इसने दे दिया सही है duration लिखा बारा है, instructor का नाम लिखा बारा है, सब title लिखा बारा है अब अगर मैं इसके course1.title लिखूँ तो आज आना चाहिए title यह देखो course1 का title आगिया अचा course1. मैं क्या लिखूँगा? fees तो यह भी आजानी चाहिए, fees भी fees की क्या? मैंने spelling गलत लिख दी monthly fee था न, अच्छा refresh की है, monthly fee भी आगई तो यह बकाइदा एक object इसने बना के दे दिया अचा यह काँ अगर मैं इसके बगैर करता तो कैसे होता कंस्ट्रक्टर के बगैर अगर मैं यह काम करता तो कैसे होता? की बना के उसके सामने नहीं लिख देता हूँ मुझे अब यह जो मैंने कोर्स एक तयार किया है, यह पूरा object मुझे कंस्ट्रक्टर फुंक्शन के बगैर अगर बनाना है तो मैं कैसे बनाता? मैं आता है यहाँ पर मैंने काता, let और क्या बलता है इसके आगया है? वारीवल के कोई नाम रिख देता, course 1 equals 2 अब course 2 कर देता हूँ, इसको 1 तो पहले से बनावावावावावावावावावावावावावावावावी equals 2 करके मैं यहाँ पर यह सारी बाते हाथ से लिख देता तो यहां पर मैंने लिखा भै नहीं हो रहा हूँ मैं एक एक करके उठा लेता हूँ मैं एक एक करके उठा लिया सब्सक्राइब सब्सक्राइब करके लाता हूँ को कोर्स वन को मैंने कांसोल करवा दिया और यहां पर मैं कांसोल करवा दिया किसको बला कोर्स टू को कांसोल करवा दिया ठीक है ये भी एक object तैयार हुआ है और ये भी एक object तैयार हुआ है new course करके तैयार हुआ है दोनों को देख लेते हैं कि दोनों सेम तरीके से बना है कि नी बना दोनों सेम है प्रॉपर्टीस है ये बना हुआ हुआ है अबर हुआ है वही तो भी आपके तैयार हुआ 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 है कान सी ऐसी जागा होगी जहां पर ये वाला तरीका convenient रहगा और ये तरीका ने ये मुश्किल हो जाएगा एक पॉइंट जाएगा ये असान हो जाएगा एक पॉइंट गाँए हाब यंदो नो में को अगेड़र्ट नियुटर्ण हाब यंदोनों में को अगेड़र्स यह तो वो चीज है जो मुझे पैरमेटर में मिली होगा और यह है ऑबजेक्ट के अंदर जो की का नाम होगा इसको मैं नेम कर दूंगा ना तो जब अबजेक्ट बन के तयार होगा उसमें नेम होगा एक एक नेम कर दूगा ना तो यह एर देगा डाप बोलेगा बहु नेम पुम्झे मुझे मली ही निद्हा नेम है क्या यहां पे भी निम कर दो गदूंग और पैरमेटर में मुझे जिस नाम से मिलेगा ना यहां पे मैंने वह नाम लिखने। सब्सक्राइब कर दो कि यह वाग तो के लिए रोगाई ना के यह वाग तो देखो अभी से असान लग रहा है तो अच्छा है अभी से असान लग रहा है मैंने यह तो नहीं बोला कंस्ट्रक्टर फंक्शन की जगा क्लास का कीवर्ड भी अब जावा सिर्फ में इंट्रोड्यूस करवा दिया गया है मैंने यह बोला अभी वो नहीं वो बहुत अभी एडवांस हो जाएगा अभी उसको छोड़ों असल मैं कंस्ट्रक्टर फंक्शन की जगा क्लास का कीवर्ड आ चुक है और लेकिन अभी मैं उस तरफ जाना नहीं चाहरा हूं और ना जाएंगे विसकोर्स में विसकोर्स में क्लास तर नहीं जाएंगे कुछ जगहों के होता है बहुत कम होता है हाँ अच्छा देखो यह तो मैंने एक तो सवाल पूछा था नहीं कि तुम सोचोगे कहां यूज होगा अब मैं आपको बता देता हूँ यह यूज अपसे जादा कहां होता है जब आप जब आप जाबा स्कृप्ट के अंदर ओब्येिट ऑ僅रियंटे ट्रोग्रेमिγंग करेंगे न तो यह हर जगह अपको इस्तमाल करने बढ़ेगा बहुत ज्यादा प्ड़ेग करेंगे जो के हम इस कोर्स में नहीं करने वाले हम इस कोर्स में नहीं करने वाले, क्योंके जावा स्क्रेप्ट के अंदर ना फंक्शनल प्रोग्राइमिंग होती, यह अब्जेक्ट ओरिंटेट कोई नहीं करता, बीच में इनको बुखार चड़ा था, कि अब्जेक्ट ओरिंटेट शुरू करता है इसमें भी, लेकिन वो ज यह अब्जेक्ट ओरिंटेट थी, तो कम्यूनिटी ने जोर दिया के नहीं आर यह हमें पसंद नहीं आरा, तो फाइनली उनों ने उसको हतम कर दिया, वो फंक्शनल पे आ गया हो, यह फंक्शनल पे अंपोनेंट से उसमें स्तमाल होता है, यह उसमें फाली रखना होता है, खाली रखना होता है, यह पर तुम ऐसा है, अब्जेक्ट ओरिंटेट जब प्रोग्रामिक करेंगे ना जाबस्क्रिप्ट के अंदर तो यह फिर आपकी जान पूरा पकडलेगा ऐसे, चमण जाएगा आपसे, जब तक आप अब्जेक्ट ओरिंटेट नहीं करते, यह दोनो तरीके मौझूद हैं, दोनों में से कोई सा भी कर लें, सेम बात है, कोई फर्फ नहीं है, इस पीड का शायद थोड़ा सा फर्फ होगा, लेकिन वो को इतना बड़ा नोटेबल फर्फ नहीं होगा, चोटी मोटी अप में तो वैसे भी आभे स्पीड के ऍानले हृप होगया, मैंने का भई, this.calculateFees equals to function. कर दो तो वहां से भी सही है, direct या मैंने hardcoded लगा दिया, तो भी सही है. यानि यह जो मैंने लगाया न, इससे होगा किया, कि हर बनने वाला object, उसमें यह function पहले से महुदूद होगा. यह लेकिन, जब यह approach करते हैं, this is called object-oriented programming. हम object-oriented करने नहीं वाले हैं, लेकिन यह आपको पता चल गिया, यह वाले, तरीखा बता चल गिया. अचा, बाई दवे, इसका जो नया तरीखा है न, बिल्कुल, वो नया तरीखा भी न, आपको थोड़ा सपोर्ट उसका में लिखके बता देता हूं, वो आप लिखेंगे class, course, ठीक है, और उसके अंदर पर आप क्या लिखेंगे, constructor, ए गदर, और ओं गंस्ट्रक्टर जो हो होगा, अब मैं भी साइस का एक मिनिट न, इस से देख लेते हैं, मैं भी उसका syntax मुझे यार नी है, class, ds6, mdn, mdn से दरा इसका syntax देख लेते हैं कि क्या है, ये साही लिख रहा था मैं, almost, constructor, हाइड वेर दो, साही, और constructor के अंदर न, ये पूरा function जो है, constructor function, ये पूरा इस ठीक है, ये इसका प्रॉपर तरीख है लिखने पर, ये इसका constructor function बन गया, मैंने कुछ गड़बर दोनी की, class rectangle, class course हो गया, constructor हो गया, ऐसा ये जो मैंने this dot करके लिखा न, ये बैसे नहीं होगा, इसको cut किया मैंने, ये पहार होगा, ये इसका नया तरीख है लिखने का, बिल्कुल इसका नया तरीख है लिखने का, ये ये हम use नहीं करेंगे, इस course में तो use नहीं करेंगे, बाकी, कल को कर, अगर न कहीं किसी, क्या करते हैं, किसी जगह पे अगर object oriented programming आपको करनी बढ़ गई, तो फिर ये use हो इसके नदर methods कैसे बनते हैं, वो भी नीचे आजाएगा न, methods इसमें जो न, ये इसका function का keyword नहीं होगा, ऐसे बनेंगे methods इसमें, और ये comma भी नहीं आएगो या, ये इसको लिखने का न, बिल्कुल निया तरीका है, constructor function को लिखने का ये निया तरीका है, ठीक है, आप इसको call कैसे करेंगे, call करने का तरीका बिल्कुल सेम है, new course और parameter में ये सारी चीज़ने आप डालेंगे, call करने का तरीका देखो, मैंने जरह सा भी change नहीं किया, मैंने उपर इसको बनाने का तरीका change किया, ये बनाया पहले ऐसे था जो book में बताया है, और ये इसको बनाने का तरीका है ES6 में, लेकिन अगेन, I would say, कि this is just another way, हर चीज़ का जायरे syntax change हो रहा है, आइस्ता इस्ता, तो ES6 में इसका syntax ही है, लेकिन इसका मतलब ये निहीं कि आप इसको यूज करी ले, this is just another way, object आप, अगर functional programming करने उसमें आप ऐसे object बना है, तो भी that is the same thing, अब इसको चला के एक दबबा देख लेता है, रिफ्रेश किया हाने देखो, इससे भी जो course बना है वोई है, इससे भी जो बना है वोई है, मैंने ES6 के नए वाले तरीखे से बना के दिखा दिया आपको के नए वाले तरीखे से कैसे बने गई है, ठीक है, अच्छा, अब ये जो new course बन गया है, अच्छा, मिसाल के दौर पर मुझे इस पर नए object बनाना है, तो मैं क्या करूँगा, मैं लुखोंगा course 3, course 3 लिखोंगा, equals to, और ये पूरा object इसमें दोबारा रख वहूँगा, सभी है, और titles आए रहे हैं, पर मर्जी का कर दूँगा, मैंने का web dev, web development, course 3 को मैंने आप रख रख वहाँ है, तो ये भी सही तरीख है, और class वला जो तरीख है वो भी सही है, लेकिन class वला तरीखा specifically कहां यूज होता है जब आप object-oriented programming की तरफ जाते हैं, functional में आप उसको use नहीं करते हैं, functional में ये तरीखा good enough है, more than good enough है, ठीव हो गया, ये class का keyword क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए, अच्छा फिर इस class के अंदर private public items होते हैं, यानि पूरा object-oriented के पुरे अपने concepts है, polymorphism है, इसके operator overloading है, function overloading है, वो सारी चीज़े को हम इस course में cover नहीं कर रहे हैं और उसकी हमें जरूत भी नहीं है, web development यह नहीं हम पढ़ने वाले हैं, react में, next.js, mongodb, murn stack पूरा हम पढ़नेंगे, हम इसकी जरूत नहीं पढ़ेगी, इसकी जरूत हमें कहां पढ़ेगी, जब हम object-oriented करेंगे, अच्छा, object-oriented programming react के अंदर नहीं होती है, react आप functional components पे आगे हैं, अभी भी जो mean stack है, जो angular framework जो है, उसमें यह स्कमाल होता है, class, क्योंके वो है object-oriented, लेकिन हम वो करने नहीं वाले है, हम तो करेंगे react, और react सबसे ज्यादा famous है इस वा, VU.js जो है, वो भी क्या है, functional है, जी, नहीं, नहीं, कोई recommend नहीं करोगा, object-oriented को फिलाल side पे करोगा, सभी है, यह मने just information के लिए बताया है, कौन करना होता है, वो तो जब आप job पे लगेंगे न, आपको बोलेंगे कि यह angular पे काम करना है, तो यह जब सीखने के आपको मुखा भी तो देंगे न, टाइम भी तो देंगे, तो यह जब सीखिएगा, अभी जुरूत नहीं है, आपको कल को बोले, ब्लोक्षेन बड्रोजेक्ट आगिया, अब हो करोओ, आपको नहीं आता, आपको फो फोर्म सीखो पड़ो पर लेंगे, वो लेगा, बैठो पड़ो उसको, szikो, और काम करोओ, आपको नहीं आपको नहीं है, तो अगर अगुलर काम आएगा, कोई object-oriented काम आएगा, तो कोर्स खरीद लेना कोई, एंगुलर का, सीख लेना उससे, तो VUJS मैं यहां तो नहीं सिखा रहे हैं, हो सकता है VUJS थोड़े जना में बहुत उपर निकल जा तो क्यों आप कोई मसला है गया, यही सारे concept है, थोड़ा सा चेंज है सफ, तो दो अफते में सीख जोगे, अगर एक एक हंटा रोज सीखो गे, तो 15 दिन बहुत हैं, उससे जादा का गेम नहीं है, अगर अच्छे से सीख लिया है यह एक रियक्ट, तो VUJS 15 दिन से जादा की गेम नहीं है, आलेगी नहीं सीखा हो अच्छे सगर, यह नहीं आगे बैल्ट के गए हो, और असाइमेंट कोई भी ना बने गयो, कुछ भी ना हुआ हो, हाथ से कभी बनके ना एक छोटी सी वैदर आप टाइप की चीज़े का अवराम से तयार कर लोगो, और उतना काफी होता है किसी सौफ़ेराउस गाले के पास, वो गहेंगा बस चलो शुरू कर दो काम, अब बाकी जब काम करते-करते सीखो गया, इतना काफी होता है, ठीक है, तो अभी अभी उस पर अबजेक्ट और जाने की ज़रूग नहीं है, बस ये बुक में था तो मैंने पढ़ा दिया, मेरा दिल भी नहीं था वाइनवे इसको पढ़ाने का, लेकिन आपके क्योंके कॉर्स आउटलाइन में ये शामिल है, तो इसलिए मैंने ये पढ़ा दिया, जी. गरेक्ट वितुचर का नहीं द्रीत हारा है, ये बिल्कुल आ सकता है, या जสने का बन खुर दूख का, नहीं भी ऐसकता है, नहीं आने की ज़्ची पर से आने की खिल नहीं ही। Нवा उसकता है, बिल उन्रं परिडिक्ट बलेwn कन देंके गौ, शुनार नृलन समयाता हूँ वो होता है कोड को लिखने का अंदाज, that is called programming paradigm अब एक paradigm है functional, एक paradigm है, कोड को लिखने का अंदाज है, कि हर चीज के, कोई click होगा उस पर पीछे function बनागा है, वो चलेगा हमने functional programming ही पढ़ी है ने शुरू से, on click पे पीछे function बनागा होता है, वो चल जाता है that is functional होगा है, हर चीज का एक function होगा, और वो function जब चलेगा, तो वो जो काम है, वो perform हो जाएगा, जब तक वो function नहीं चलेगा होगा, तो that is functional paradigm अचा, फिर हमने पढ़ाता है, एक event-driven programming paradigm, कि event होगा, जो भी चीज़े, अकर हो रही है, everything is event, और किसी event के साथ आपकोई function अटाइच कर देंगे, तो ये event-driven होगया, programming, तो ये दूसरा paradigm है, तो ये दो paradigm already हम यूज कर रहा है, फिर तीसरा है imperative, फिर चौथा है declarative, ये सब हम य imperative पी यूज कर रहे है, declarative पी यूज कर रहे है, सब यूज कर रहे है, एक यू object-oriented भी है, सब यूज कर रहे है, तो code को लिखने का जस्क एक अंदाज है, अच्छा, ज्यादा जो debate है न, industry मेल, वो इन नोनों को लेके ज्यादा लोगों ने हुआ बनाया है, कि functional और object-oriented, बाक तो functional programming तो रहे है, वो नहीं नहीं जा रही है, ऐसा तो नहीं कर सकते है, कि function नहीं लिखे, classes classes बनागे, बड़े मगे, तो function तो classes के अंदर भी आती है, ठीक है, फिर imperative programming जो होती है, उसका मसलब ही होता है, एक line जो है, पूरी एक complete statement होगी, उस line के आखर में semi-colon होगा, आपे बात फतम, अगली line सुसका कोई तालुक नहीं होगा, अगली line में क्या लिखा है, वो एक अलग statement, अगली line में क्या लिखा है, वो एक अलग statement, that is called imperative parody, तो ये भी minus नहीं कर सकते है, लोगों को पसंद आता है, कि अचा है, रखी है, औरने पहले होता है, कि दो थीन line एक साथ म ये बनती है, समझ रहो, तो ये different parody, तो ज्यादा जो हुआ बनाया हो है, जैसे Pepsi Coke बनाया हो है, जैसे Android और iPhone बनाया हो है, ऐसे लोगों है ना functional और object-oriented बनाया है, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं, यार, functional programming में सब का बाप है, और C language में तो functional ही चलता है, C language mother of all language है, उसमें functional parody है, तो यही best तरीटा है, क्योंकि Dennis Richie जो है, क्या बनाया है, सबसे समझदार बनाया है, जिसने C language लिखी है, कुछ कहते हैं नहीं है, Dennis Richie जो है 1911 में उसकी पैदाईश हुई है, खीक है, उसने, होगा बहुत बड़ा 30 मार खान, लेकिन दौर हो गया है, चेंज, कुछ लोग कह हैं यह भाई, अभी जदीद दौर की requirement के हिसाब से, जो बड़े software projects हैं, जैसे Photoshop is a big software project, Facebook is a big software project, Google is a big software project, तो इतने बड़े scale के software के लिए न, जो, Amazon ने सिर्फ 60,000 employees, 60,000 employees, सिर्फ Alexa के उपर deploy के लिए, Alexa जो उनके device है, उस पर deploy के लिए उसे, 60,000 employees, सिर्फ Alexa के उनके device है, उस प deploy, तो इतने बड़े scale का software है, तो यह कहते हैं, इतने बड़े scale का software है, यह पर functional programming में नहीं हो पाता इतने अच्छ से, हो जाता है, लेकिन अच्छ से नहीं हो पाता है, तास्क को divide करना मुश्किल होता है, ऐसा लोगों का मानना है, जो लोग, class और object-oriented के supporter हैं, उनका ऐसा मानन तो वो ऐसे बोलते हैं कि अगर हम object-oriented लेके चले ना शुरू से, तो बहुत बड़े scale जब पहुच जाता है na software, तो इस पर टास्क को divide करना असान होता है, उसको test करना असान होता है, ऐसे बोलते हैं, फंक्शनल वाले बोलते हैं, जाओ भी जाओ, इसमें भी टेस्ट करते है आप काम चोर हो तो ऐसे बोलते हैं, आपको काम नी करना है, आपको पका पकाया चाहिए, तो फिर वो कहते हैं, फंक्शनल की speed जाता है, उसमें speed slow हो जाती है, तो बहुत दोनों के अपने-पने बहुत सारे arguments है, वो पूरी एक debate है, वो आप देखेंगे, गूगल करेंगे त अचा, अब कहानी कहा पहाँ पहाँ एकर होपती है, कम्यूनिटीज बनीज़ मनीगे अगी, अब जावएसक्रिप के कम्यूनिटी है वो फक्ड़ बैठी हो पक्ड़ गया चोड़ेंगे, अब बस, हम फंक्शनल से आगे नी जाएंगे, इदर ही रहेंगे, जावासक्रिप कम्यूनिटी के डिशियन है यह अच्छा फिर जो C शार्प वगरा जो है और जो C++ है वो पकड़ के बैठे हुए नहीं हम अब्जेक्ट औरेंटेट को नहीं छोड़ेंगे पाइथन बोलता है चलो यार अब्जेक्ट औरेंटेट भी ठीक है नहीं करना कोई मसला है नहीं फंक्शन मना लो एक ही बाद है फ्लेक्सिबल है थोड़े है तो हर प्रोग्रामिंग लैंगीज को कम्यूनिटी है ना जाइर अवाम के लिए चीज बनती है तो अवाम जो डेमोक्रासी है अवाम जो बोले ही होगा तो वही होता है तो अब जावा स्क्रिप्ट के अंदर अगर कोई लाइबरेरी आपने लिखी है या कोई फ्रेमवर्क किसी ने लाउंच किया है चाहे वो फेस्बुक हो चाहे वो गूगल हो और कम्यूनिटी बोल लिए के नहीं हमें चाहिए फंक्शनल तो आप देर्टी बजे दे के हम फंक्शनल पी रहेंगे अचाह एंगुलर वाले स्टिल क्या करते हैं उन्होंने और अब्जेक्ट औरेंटेट तरीका बताया वह जावावजेक्ट और अशे होता है जवास्क्रिप्स के फांडर्स है जो भी जो भी मैंटेन कर रहा है जवास्क्रि जावास्क्रिप्ट, विकीपीडिया, तो उस पे आपको ये पैरेडियम जो लिस्ट है, सपोर्टेड पैरेडियम, उसमें आपको ये सारी चीज़े मिल जाएंगे न, ये रख, सही अच्छा इस तरह की प्रोग्राइडियम को सपोर्ट करती है, उसको हम क्या कहते है, मल्टी पैरेडियम प्रोग्राइमिंग लैग्वेजे, वो कौन कौन से पराइडियम जो जावास्क्रिप में सपोर्टेड है, इवेंट ड्रिवन पढ़ चुके है हम, फंक्शनल यह बढ़ी चुके हैं, यह सारे हैं वो जो हम इसमें कर सकते हैं गर हम चाहें तो, but it is upon our choice, यह हम पर डिपेंड करता है, हम किस के साथ जाना चाहते हैं, हम किस अंदाज में कोड लिखना पसंद करता हैं, यह हम पर डिपेंड करता हैं, ठीक है, अच्छा बाई दवे जावास सब्सक्राइबं यह संदाएब जुखेंख मर्स फञाएं इतना अच्छय से हो भी नहीं बाती है, यह से असमें प्राइविट, प्राइवेशी के कुछ इसूज हैं, अगर आप सब्सक्राइब जाते हैं तो, ज्यादा चांस है, यह हैं कि जावास कावक पी क्म्यूदी भ को इस पर ले आए, वेब डेवलोप्मेंट में, फ्लैटर डायट पर चलती है न, वो बड़ी कोशिश कर रहा है Google कि जावास्क्रिप्ट की जागा ना अपनी कोई लेकर आज़े, बड़ी हुआईश है उसकी, लेकिन मसला ही है मौजला भी बड़ी कंपनी है, वो कैसे आने द सफारी वाले है, एपल वाले है, इनको कौन समझाएगा तो मसला है, बड़ा मसला है, इतनी जल्दी हो नहीं सकता, मिसाल के दौर पे Google क्रोम ने बोला है के चलो आप Google पे, यानि वेब डेवलोप्मेंट जो है, वो डायट पे की हो जाएगी, लेकिन मसला ही है ये डायट प सफारी वालों को ये बोलना पड़े का, एपल ने बना रहा है, सफारी ब्रावजर, और वो इंस्टॉल करके दे रहा है अपनी सारी डिवाइसे में, उनको ये पड़ेगा के भाई डायट में जो बनावे है वो आप इसमें सपोर्ट दें इसकी, अधर अभी रिसेंटली इ बन तो नहीं की सबने लेगिन वो कंपनी बन बन ओ गई बारहा है, इनका तो ये लेवल है ना, दो बिलियन डिवाइसे बेच चुक हैंगे, एपल बले, दो बिलियन डिवाइसे इनकी मार्केट में चल रही है, तो इनों ने किसी चीज़ की सपोर्ट बन की ना, तो दो बि सब्सक्राइब, तो उसमें से 80% निगल गया है, तो बचा कॉन प्रिविशन, तो बचा कॉन प्रिविशन, तो मसला है कि गूगल भी बड़ी कोशिश कर रहा है कि उनकी लैंगवेज आ जाजा है किसी तरह जावाइस कर देनों, लेकिन इतना असान नहीं है, जैसे अपना आजाटो इनोंने चेंज कर लिया, इनकी मुबाइल अप पहले वनती थी जावा पे, जावा इस्क्रेप्ट नहीं जावा, अच्छा इनको उनोंने पंगा किया, संद माइग्रो शिस्टम की ओनर्शिब ना जावा की लैंगवेज जावा पी लैंगवेज तो उन्होंने प तो अच्छे महीने में उनने बना ठीक है आप दोनों पे बना सकते हो यह और ओफिशल सपोर्ट थोड़े जनों में यह वैसे ही खतम करने वाले है जावा की कर दिये वलके खतम किया वह अनौंस नहीं है कर दिये वाई तो आप जावा पे उनके नहीं बनते हैं अपने जितने प्लेयर स्टोर भी उनका है सबकुछ उनका है किसी और का कोई इंफ्लूएंस नहीं है तो उसमें तो प्रोग्रामिंग लैंगज भी चेंज कर सकते हैं बहुत इसमें कैसे करेंगे इसमें तो चार-पांच कंपनीज इंवाल है न बीच में बाइदवे इन्होंने फंगे भ तो उनका ख्याल था कि अगर हम वेब अप्लिकेशन को स्लोडाउन करेंगे न तो लोग विंडोव अप्लिकेशन ज्यादा इस्तमाल करेंगे और उससे हमारा स्टोर चलता रहेगा एंड्रॉइड वालों ने भी एकिया वाला था किट कैट जो था इनका 4.4 उससे पहले के इतने भी इनके ओपरेंटिंग सिस्टम थे 4.4 एंड्रॉइड से पुराने वाले उसमें ब्राउजर जानबूच के श्लो किया वाता वेब व्यू का जो जानबूच के श्लो किया वाता वैसे गूगल करूम खोलो तो अलग ब्राउजर कुलता और एप के अदर वेब प्लिकेशन यूसे करेंगे अभी तो प्लिक वॉधार अप्लिकेशन यूस्टरीए यूस्टरी अब यू झालेगे अगी तो प्लिक कर एश्टाव हो जाता है लगता यूँच भी नहीं परती तो इनको लगता था कि हमारा ब्लेटी हे डिसायद दुड़ हो कैसा कुछ भी अब अफिशल सपोर्ट सबने देना शुरू कर दिया, अभी भी Apple reluctant है, Apple अभी भी reluctant है, नहीं दी पूरी support Apple गारों लेकिन दे देंगे, थोड़ा जिना हुआ, तो हमने क्या सीखा इस case study से, इस पूरी case study से हमने ये सीखा, कि होगा वो जो community बोलेगी, और community कौन है, आप लोग है, community आप लोग है, सही है, तो आप जो बोलेंगे वो होगा, सही है, तो functional अभी सीख लिया है हमने, functional पही रहो, किसी software रहोंज में जाओगे, बोलेंगे वो object oriented कर लो, यह कोई ऐसा framework आगे जिसमें दूम मचा दी, तो भाई मैं भी आपके साथ ही बैट के सीख रहूंगा ना वो framework, ख़र कोई framework आगे आगे, जो object oriented बे तो मैं भी तो आपके साथ ही बैट के सीखूंगा ना फिर वो, तो देखेंगे जो होगा, future तो मुझे भी नहीं बादा, तो दोनों मिलके सीखेंगे, अगर ऐसा कुश होगया ना, सही है, तो कोई ऐसी tension की बात नहीं, वो तो चुण कोई जावस्क्रिट इग् Instra karta है? जावस्क्रिप इग्नूर करता है? एक्स्ट्रा स्पेसेज को हां करता हो दिता है मिसाल के और पर कर्मा यहां पे ऐसे यहां पे एसे तो कोई फर्थ नहीं ऐसे एक ही बार यह चले का तो इसको इग्नोर करें गड़ी बाई देवे मेरी तो आदत है ये इंदेंट का शॉर्ट कट चलाता रहता हूं अगा तो उससे भी सैट हो जाता है लेकिन अगर मैं ना भी चला हूं ऐसे सेफ करके उसको रंग दरूं तो इस नौट अप्रॉब्लम अपिल ने ऑफिशल सपॉर्ट को निदी वह एक अप्रॉट कैसे चलता है याई ऐसुट पर neste नहीं लेकिन फ्लीटर आपिल करतें ना वह एक्वेलन कोड जो स्विफ्ट में उसमें अउसमें कभीत करते हैं फिर चलता है और छलता है और यही बजाए के वो फ्लेटर विजिट बेस्ट है फ्लेटर के अंदर वो विजिट बने-बनाये पड़े में तो वो एक डिवेलपर बैठा उसने एक ही विजिट एक जैसा दिखने वाला एक एंड्रोइड में कॉटलिन में लिख दिया एक वह पे लिखती है अब जब फ्लेटर में विजिट लगाते है न तो पीछे दो कोड एंग एक एक इसका है जब निगालते हैं तो स्विफ्ट में पूरी बिल्ड उती है जभी तो वो नेटिट सपोर्ट है जभी तो स्पीड नेटिव है वो असल में स्विफ्ट पर लिखी दिया आया है, जो फ्लेटर से निलती है अब जितने मरजी विजट बनाते रहो विजट को उन्होंने पूरे स्टोर पोला हुए उन्होंने बला आजो सारे विजट बना-बना कर डालो इदर तो विजट जितनी भी उसमें पीछे कोर्ट दो-दो होता है तीन-तीन होता है, कोर्डोवा के नाम से बहुत जवाने से चल रहा है 2010 में जा हमने शुरू किया था, कोर्डोवा उस वक्त आया था उसमें भी यही काम होगा था, सेम इसकी थोड़ी speed बहतर है, performance बहतर है वो बिल्गुल slow होता है, कोर्डोवा React Native में convert नहीं होगा React Native में bridging करके एक technique है वो तुम पढ़ोगे तो पताँ से जाएगा, bridging होती है उसमें code Java Script का ही रहता है छोटा सा browser भी साथ में install हो जाता है थोड़ी चीज़ हो करता है, थोड़ी चीज़ है थोड़ी चीज़ हो करता है, थोड़ी चीज़ होती है और कन्वर्जन होती है, बरिज के जरीए Speed थोड़ी कम है Flutter से, React Native की लेकिन React Native लोग मैं Flutter पे क्यों नहीं मूव गुग अभी तर मैं इसके नहीं हुआ कि मुझे एक नहीं लेंग्विज सीखनी पड़ेगी, मैं नहीं राजी हूँ मैं नहीं लेंग्विज सीखना रहा हूँ मैं React Native पे बना के दे रहा हूँ फिलाल के लिए वैसे तो मेरे बास अभी वह फिलाल प्रोजेक्ट नहीं है मैं ज्यादा है मेरे Chatbot के और Voice App के प्रोजेक्स है नहीं जस्टिंगेज मैं बात कर रहा हूँ मैं अभी तक कन्वेंस नहीं हूँ कि Flutter मुझे सीखनी से लिए क्योंकि मुझे एक नहीं लेंग्विज सीखनी पड़ेगी तो एक यह भी है मुझे यह नहीं किया रहा है कि आप लुक मत सीखें आपका अपने डिसीजन लेकिन मैं अपने डिसीजन बला रहा हूँ कि मैंने जो डिसाइट किया कि Flutter अभी मैं नहीं सीखूँगा अग अगले अगले अटली हाँ कि Flutter अगर वो जावास्क्रिप की सपोर्ट जेदें उसमां कि Flutter जावास्क्रिप में चलेगी अजल्लाब जो डाइट से करते हैं वो जावास्क्रिप से करवाद हो यार बिलाबजय क्यों डाइट को बीच में इन्वाल्फ करना था लो atra जावास्क्रिप में अपनी लैंग्विज के डाले हो इसमां तो Google को शॉक है अपनी लैंग्विज डालने का अपना इनफ्लूएंस अर जगा अर जग रखने की Google को शॉक है Google को शॉक है कि स्टावास्क्र बहे हां हर जगाs Conference की यूटू जो technical लोग है खासतोर में, जो normal user उसको तो जो मिल दिया, उसको पता भी नियोता ब्राॉजर है गॉन सा, तो तो कोलता यूज करता है, और unfortunately 7% लोग non-technical होते हैं, जो पता नहीं होता है, जो पता नहीं होता है, टेकनल लोग, ब्राॉजर यूज करता है, Google Chrome का, ठीक है, तो Google क जो शौक है, डॉमिनेंस का, लेकिन मसला ही है, वो डॉमिनेंस हमारे लिए भारी बढ़ रही है, अगर JavaScript पे होता ना Flutter, Flutter आज कहीं, पता नहीं कहां पोचावा होता, तो उनके ख्याल में, बई डाल्ट उन्होंने जो बनाई है, वो बड़ी असान लेंग्विज है, और पता नहीं, बड़े फजाइल उसके बियान करते हैं, मुझे दो नहीं लगता लेकिन, वेल, तो हम जड़ा बुक में देख लेते हैं, बागे कोई ऐसी चीज है, जो हम कवर करनी हैं हमने, इस नहीं आपर बुला कि बई, इस नहीं आपर बुला कि बई, इस अमने लगा के देखी लिया अल्रेड़ी, अच्छा, ऑब्जेक्ट प्रोटोटाइप, प्रोटोटाइप का क्या चक्कर है वाई, यह, प्रोटोटाइप का चकर यह है, के देखो, अच्छा, इस पॉइंट पे आगे न, यह जो कंस्ट्रेक्टर फंक्शन है नहीं लड़ा उपर निगल जाता है, मतलब इस वाले केस अच्छा, यह चीज बाइदवे, सारी अब्जेक्ट औरियंटेड ही हम पढ़ रहे हैं भी इसमा, यह जो प्रोटोटाइप है यह अब्जेक्ट औरियंटेड वाली चीज में हम दाखिल हो चुक है, तो इसको थोड़ा लाइटर नोट पही रखना, मिसाल के और पे मैंने फंक्शन बनाया है, यह मिसाल के तौर पे इस फंक्शन को मैं यहसे कट कर लेए हूं और अपने नॉरमल वाला जो तरीखा था ना मेरा, यह घोर स्त्री जो मैंने बनाया, इसके अन्दर आग LT, मैंने क्या कर दिया, ऐसे बना दिया, सही हैं, ऐसे बना दिया, अब यह चु एक चलिएka तो नहीं रेजस्टर नहीं सुस्टरीक भोड़। तो यह मैं टीफल टाइम रेजस्टर वजाएगा। इस से बचने का ऐस बचने का इस अपरोच के अंधर कोई तरीख निय। constructor function में another end है constructor function में तरीखा ये है कि आप नहीं यहाँ पे आते हैं और यहाँ पे this dot की जगह क्या आप लगा देते हैं यहाँ पे आगे अभी लिखा भा होगा इनों प्रोटो अंडरिस्कोर प्रोटो पता नहीं क्या है अठे फुल कोड नहीं लिखा है नोंने यहाँ अगे हाँ यह रहा plan dot prototype dot calculate annual आजो अब इसको मैं क्या करूंगा इसको मैं यहाँ नहीं लिखूंगा इसको मैं लिखूंगा यहाँ से करूंगा copy और मैं आउंगा इसको मैं जा uncomment भी करना बढ़ेगा यह मैं class वले को थोड़ा वापस comment कर रहा हूं थोड़े जरी के लिए ठीके class वले को मैंने वापस comment कर दिया हम वापस से किसमें आ गया है यह पुराने तरीखे पे आगे constructory dimension के अब इसको इसके अंदर से मुझे क्या कर देना है इसके अंदर से मुझे इसको cut कर देना है या comment कर दो जो भी कर लो अब मैं क्या बोलूँगा मैं बोलूँगा capital C से course course dot prototype dot और यह पूरा function लगा दूँगा calculate phase अब इससे क्या होगा कि यह new course new course करके जितनी बार भी बनाएंगे न यह function repeat नहीं होगा memory के अंदर सभी function एक ही रहेगा और सब पर dot करके यह मिल भी रहा होगा हाँ दो तीन जितने बार भी बनादो जैसे यह दो हो इसनो डाइग्राम बना के बताया है वै इसने तीन वार के रिएड किया basic professional ultimate इनके तीन प्लैन है मेरे तीन courses है chat pod, web development और कोई तीसरा है तो उन तीनो के लिए न यह जितने भी function में prototype में डालूँगा वो तीनो के लिए same रहेंगे सब लोग कर चुके है sign up वाले में, login sign up वाले में और देख लेते हैं आगे getting the site URL another way इसके इलावा भी कह रहे है एक तरीखा और भी है वो भी बता देते हैं एक तरीखा ये वाला है window.location.replace replace में क्या करते हैं आप complete URL पूरा रखते हैं पुराना बिल्कुल गायब करा देते हैं और नेया रख देते हैं उसके जग़ाँ तो ये भी आप कर सकते हैं another way अच्छा refresh का button दबा के जो आप करते हैं page reload करते हैं आप पूरा location.reload से भी वो काम हो जाता है अगर आपको किसी button के click पे अपने page में किसी button के click पे पूरा page को refresh करवाना है तो ये reload आप call कर सकते हैं उससे refresh हो जाता है ठीक है इसको अगर आप पढ़ना चाहें वजीद तो आप इसको पढ़ सकते हैं browser control browser के अंदर refresh के button के साथ में क्या होता है backward और forward का button होता है वो button आपको अगर javascript के जरीए control करना है किसी button के click पे refresh हो जातो किसी button के click पे back हो जातो अगर ये आपने करवाना है तो आप क्या बोलते हैं आप बोलते है history.back और history.forward ठीक है? मुश्किल तो नहीं है किसी कभी ज़रुत पढ़ जाती है आपके जहन में होना चाहिए अच्छा ये चीजे मौजूद है यहाँ पे ठीक है? अच्छा history.go में न minus 3 का मतलब क्या होता है देखो मैं browser में जाता हूँ मैं browser में जाके न देखो एक तो single click करूँगा तो पीछे जाएगा तो कितनी है? जितनी history सब आ गई ठीक है? मैं यहाँ पे जाता हूँ किसी भी tap पे यह right click करूँगा तो जितनी history है वो सब आ जाती है मैं विसाल की दूर पर इस पर car सर्च कर लेता हूँ फिर इस पर मैं क्या कर लेता हूँ and सर्च कर लेता हूँ फिर इसको मैं house सर्च कर लेता हूँ अब यह जितना भी सर्च है न यह सब लिस्ट बन रही है तो मैं minus three करूँगा तो तीन step पीछे चला जाएगा तीन step पीछे क्या है मेरे पास? यह पेज है तो मैं forward में भी और backward में भी तो मैं दो step तीन step आगे पीछे जा सकता हूँ अगर मैं चाहूँ ठीक है? तो मैं क्या बोलूँगा इसके लिए history.go minus three और plus three तो plus three से forward आगे जाएगा और minus से backward पीछे जाएगा यह सारे काम हम कर सकता है अच्छा document.write का जिकर किया है रोने आपे वो भी शुरू से है न कपा document.write document. अच्छा इसने new window open कर रहा है browser के अंदर जो new window open करते है तो ऐसे window.open से window open हो जाती है और उसको एक variable में save कर वा लिए तो उस window पे जो भी काम करना है वो monkey window करके करेंगे इसने एक variable बनाया monkey window और equal to क्या बोला? window.open होता है न समटाइम हम किसी website को कि click करते है एक नई window खुलती है pop-up खुलता है सामने और वो फिर close भी हो जाता है साम तोर पर यह होता है जब आप login with google या login with github करते है तो एक नया browser खुलता है देखा है न? वो इस तरह से खुलता है window.open करेंगे एक नया खुलेगा और उसका जो reference है वो इस नाम से रख लिया तो मुझे normal window में करना है तो window.open किया है उस वाले में करना है तो monkey window.open करेंगे तो उस वाले में display होगा वो close करेंगे window.open किया है monkey window.close तो close हो जाएगे अगर close भी करने तो बन भी जाएगा ठीक है अच्छा लेकिन इसके लिए आपके browser से permission होनी जरूरी है क्योंकि Google Chrome में जब यह open होता है तो block हो जाता है by default उसको allow करना पड़ता है pop-up block लिखवाज़ा न अक्सर हो यह होता है ज्यादादर जो advertisement होती है website पे चीप किसम की advertisement जो website पो होई भी होती है कि किसी button पे क्लिक करो तो ठक window खुलती है torrent अगरे की site पे अक्सर होता है क्लिक करो तो जान ले जाना होता है वह नहीं लेके जाता वह add पहले खुलना शुरू करता तो वह असल में इसी तरह की चीज़ें यूज कर रहे होता है इसलिए by default यह pop-ups को block किया वह होता है Google Chrome पे और different browsers पर लेकिन आप उसको allow कर सकते हैं अगर आप चाहें तो ठीक है जी अच्छा टेस्टिंग pop-up blockers अगर आप यह देखना चाहते हैं कि जो pop-up है वह block है या allow है तो उसका भी एक तरीखा इन्होंने यह पर बताया है कि pop-up जो हो अगर block है तो आपको java script में पता चल जाएगा तो इसको अगर देखना चाहें आप तो इसको देख सकते हैं ठीक है आज की class को हम यही तक रखते हैं हमारी java script आज complete हो गई है यह आपर हम इंशालला अगली class में react को शुरू करेंगे ठीक है इंशालला फिर मिलते हैं नेक्स class में अलाफिस